दोस्तों ध्यान से देखो इस वीडियो को, अगर ऐसा है आपका मामला और पत्नी अगर CrPC 125 के अंदर है जो मेंटेनेंस की डिमांड करती है, CrPC 125 मेंटेनेंस का केस डालती है, तो पत्नी का CrPC 125 मेंटेनेंस का केस है जो अलाउ नहीं होगा, ये केस है जो खारिज करने योग्य होगा। तो क्या बात है जो इस जजमेंट के अंदर कही गई है। माननीय Supreme Court का बहुत ही महत्वपूर्ण जजमेंट है, इसकी डिटेल के लिए शॉर्ट के अंदर डिटेल मिलेगी, पर बहुत ही महत्वपूर्ण डिटेल है, तो अंत तक बने रहिए, पूरी जानकारी का फायदा आप उठाइए। और पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को देखने के बाद में आपको इस वीडियो को शेयर भी करना है। आपके इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो welcome दोस्तों, मैं हूं Advocate Jitendra. यहाँ पे मैं क्लियर कर देता हूँ कि बहुत से मामलों के अंदर ऐसा देखने को मिलता है कि अगर पत्नी को एक जगह किसी केस के अंदर मेंटेनेंस या फिर एलिमनी मिल जाती है तो पत्नी के मन में एक लालच आ जाता है। वो क्या करती है कि जैसे मेंटेनेंस के कई केस होते हैं, एलिमनी लेने के कई केस होते हैं, तो उनके अंदर भी वो क्या करती है कि लालच के तहत जो वहाँ पे भी डिमांड कर बैठती है कि मुझे यहाँ पे भी मेंटेनेंस चाहिए, एलिमनी चाहिए। पर यहाँ पे उसको ये भी तो ध्यान में रखना चाहिए कि यहाँ पे अगर पति की एक इनकम है, एक सैलरी है, तो यहाँ पे पत्नी है जो दो जगह मेंटेनेंस या फिर एलिमनी कैसे ले सकती है। तो यहाँ पे उसको पता होते हुए भी फिर भी वो क्या करती है कि यहाँ पे इस तरीके से अप्लाई करती है कि क्या पता उसको यहाँ पे एलिमनी या फिर मेंटेनेंस मिल जाए, डबल उसको फ़ायदा मिल जाए या फिर ट्रिपल उसको फ़ायदा मिल जाए। तो इस मामले के अंदर क्या होता है कि पत्नी के द्वारा एक डाइवोर्स का केस है जो फाइल किया जाता है, इसके अंदर है जो एच एम एस सेक्शन 25 के तहत जो परमानेंट एलिमनी की डिमांड की जाती है। अब पत्नी को यहाँ पे डाइवोर्स भी मिल जाता है और एलिमनी भी मिल जाती है, और उसके साइडली एक पत्नी का डाला हुआ 125 CrPC मेंटेनेंस का केस होता है जो पहले खारिज हो गया था। अब पत्नी क्या करती है कि यहाँ पे पत्नी को जब एलिमनी मिल जाती है, डाइवोर्स मिल जाता है, तो उसके बाद में फिर पत्नी के मन में एक लालच आता है और वो क्या करती है कि जो उसका 125 CrPC जो मेंटेनेंस का केस खारिज हुआ था उसकी अपील के लिए हाई कोर्ट चली जाती है और हाई कोर्ट के द्वारा पत्नी की अपील को स्वीकार कर दिया जाता है। अब पति यहाँ पे असंतुष्ट होते हैं, यहाँ पे इस तरीके से पति के साथ में गलत होता है, तो पति यहाँ पे माननीय Supreme Court के सामने जाते हैं, वहाँ पे अपनी बात रखते हैं कि यहाँ पे पत्नी का जब डाइवोर्स हो गया, उसको एलिमनी मिल चुकी है, तो फिर मैं उसको यहाँ पे मेंटेनेंस क्यों दूँ। फिर माननीय Supreme Court के द्वारा मामले की गहराई को देखते हुए कानून के अकॉर्डिंग ये डिसीजन दिया जाता है कि यहाँ पे पत्नी जब परमानेंट एलिमनी ले चुकी है, उसका यहाँ पे डाइवोर्स हो गया है, उसके बाद में अगर 125 के अंदर वो मेंटेनेंस लेना चाहती है तो यहाँ पे वो गलत डिमांड कर रही है, क्योंकि यहाँ पे उसको सब कुछ है जो पहले ही मिल चुका है। तो अब यहाँ पे है पत्नी को 125 CrPC के अंदर है जो मेंटेनेंस नहीं मिलेगा। इस तरीके से पत्नी का जो 125 जो मेंटेनेंस का केस है उसको यहाँ पे माननीय Supreme Court के द्वारा अस्वीकार कर दिया जाता है। जानकारी यहाँ पे समझ में आ गई होगी तो वीडियो को जरूर लाइक करिए और इस जजमेंट का लिंक है जो इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया गया है, यहाँ पे आप क्लिक करके इसको अच्छी तरह से रीड कर सकते हैं, जान सकते हैं कि मामला क्या है, आपके समझ में आ जाएगा। तो फिर आगे मिलेंगे आपसे नए वीडियो नए टॉपिक के साथ में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।